Hello everyone, welcome you all once again at Lokesh sir unlimited study zone. Lecture number four start कर रहे हैं electromagnetic induction superfast revision series का। तो कल हमने सेल्फ इंडक्शन निकाला था कॉइल का, सेल्फ इंडक्शन यानी कि स्वप्रेरकत्व निकाला था एक कॉइल का, अकेली कॉइल का, और उसका आंसर आया था mu naught N square L A, ठीक है ना, जहाँ पे एन स्मॉल एन हुआ करता था और कैपिटल एन के लिए आप स्मॉल एन की जगह एन अपॉन एल रख देते थे। तो दोनों डेरिवेशन सही है, जो आपको करना हो आप करिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब आज कर रहे हैं अन्योन्य प्रेरकत्व के लिए डेरिवेशन। देखिए दो लंबी परिनालिकाएं हैं, इनके मध्य अन्योन्य प्रेरकत्व आपको डेवलप करना है। तो यहाँ पे आपके पास दो कॉइल है, एस वन और एस टू, ठीक है। आपके पास जो एस वन का अनुप्रस्थ क्षेत्रफल है वो ए वन है और एस टू का अनुप्रस्थ क्षेत्रफल ए टू है। तो लिख लीजिए कॉपी में कि एस वन का जो अनुप्रस्थ क्षेत्रफल है वो ए वन है और एस टू का, एस वन का अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल ए वन है और दूसरी कॉइल जो एस टू है उसका क्षेत्रफल कितना है ए टू। ये मैंने दे रखे हैं क्षेत्रफल और ये कुंडली के नाम है, ठीक है। तो देखिए कंडीशन क्या है कि धारा बह रही है पहली कुंडली में और धारा बहने के कारण पहली कुंडली के कारण चुंबकीय क्षेत्र भी किस कुंडली में उत्पन्न हुआ है, पहली कुंडली में। तो पहली कुंडली में अगर धारा I one बह रही है तो I one धारा बहने के कारण इसके अंदर कितना चुंबकीय क्षेत्र होगा परिनालिका के अंदर, आप जानते हैं B equal to mu naught N I, ये होता है। अब पहली कुंडली की परिनालिका की लंबाई अगर एल वन है, कितनी है एल वन, अभी बाद में हम दोनों को बराबर कर देंगे, बट अभी ये मान करके चल रहे हैं कि पहली परिनालिका की लंबाई एल वन है और दूसरी की एल टू है। तो एल वन लंबाई की परिनालिका है और फेरों की संख्या एन वन है, तो एन की जगह स्मॉल एन कितना हो जाएगा N one upon L one. तो डेरिवेशन आ गया B equal to mu naught N one upon L one I. ये क्या है, चुंबकीय क्षेत्र, किसका, पहली कुंडली का, और यही चुंबकीय क्षेत्र दूसरी कुंडली के कितने फेरों से, एन टू फेरों से जाकर के बद्ध हो जाएगा। पहली कुंडली के जो चुंबकीय क्षेत्र निकला है दूसरी कुंडली के एन टू फेरों से जाके क्या हो जाएगा, बद्ध हो जाएगा। तो ये आ गया चुंबकीय क्षेत्र। अब देखिए इस चुंबकीय क्षेत्र के कारण द्वितीयक परिनालिका में बद्ध चुंबकीय फ्लक्स, तो चुंबकीय फ्लक्स का मैंने नाम क्या बताया था, phi equal to N B A. तो एन कितना होगा दूसरी कुंडली का, एन टू, क्योंकि हम क्या निकाल रहे हैं, फाई टू निकाल रहे हैं एक तरीके से। एन टू चुंबकीय क्षेत्र किसका काम कर रहा है, बी वन का, और एरिया किसका, दूसरी कुंडली का, तो N two B one A two.
फाई टू आ गया, वैल्यू पुट कर दो तो phi two is equal to N two B one A two, N two की जगह एन टू है, बी वन की जगह क्या है, बी वन की जगह अभी अपन ने निकाला है mu naught N one upon A one और आई और साथ में कितना ए टू। <clears throat> ओके, कुछ गलत लिख दिया मैंने, आई नीचे था, यहाँ एल वन था, इसको सही कर दूँ, थोड़ा मिस्टेक हो गई। हाँ, बी वन की जगह म्यू नॉट एन आई था ना, तो कितना आएगा, बी वन की जगह म्यू नॉट एन वन है ना, I one, पर क्योंकि पहली कुंडली में ही धारा जा रही थी उसी का नाम आई ले रखा है, समझने के लिए मैंने I one ले लिया, upon L one mu naught N I. Okay, और क्या था अपने पास में, ए भी था। देखिए जो फॉर्मूला आया था यहाँ पे नहीं, केवल म्यू नॉट एन आई है। ओके, और यहाँ से जो फ्लक्स के फॉर्मूले में बी इंटू ए टू है तो ये वाला ए टू आएगा इंटू ए टू। चलिए अब आप जानते हैं तो इसको थोड़ा सा अच्छा ऐसे लिख सकते हैं। अब आप जानते हैं कल मैंने आपको विद्युत चुंबकीय इलेक्ट्रो अन्योन प्रेरण बताया था, और अन्योन प्रेरण बताया था कि अन्योन प्रेरण का फॉर्मूला बनता है फाई टू बराबर एम आई वन, ठीक है ना। क्या बताया था मैंने फॉर्मूला, देखो कल मैंने बताया था फाई टू बराबर एम आई वन, यस। तो फाई टू जो होता है, फाई टू में अन्योन प्रेरण में फ्लक्स जो होता है दूसरी कुंडली में होता है और धारा प्राथमिक कुंडली में होती है। तो फाई टू की जगह क्या रख दोगे, एम आई वन बराबर, इसको संभाल लो थोड़ा सा, mu zero N one N two I A two upon में कितना, एल वन। तो I one से I one ही था ये ना, हाँ I one cancel हो गया, तो आ गया आपके पास में फॉर्मूला, काय का फॉर्मूला, अन्योन प्रेरकत्व का फॉर्मूला आ गया है, एम बराबर mu naught N one N two A two upon L, mu naught बराबर N one N two A two upon L. बहुत अच्छी अच्छी बातें पता चल रही हैं। कल अपन ने देखा था स्वप्रेरकत्व का फॉर्मूला क्या था, स्वप्रेरकत्व का फॉर्मूला था म्यू नॉट एन स्क्वायर था, वहां पे, वहां पे क्या था, एन स्क्वायर, और केवल ए अपॉन एल, क्योंकि एक ही कुंडली तो लेंथ भी एक ही, बट यहाँ पे आज एन स्क्वायर की जगह एन वन एन टू आ गया है और A two upon L one, L one मतलब पहली कुंडली की लंबाई। तो अब देखिए दो कुंडलियों के मध्य का अन्योन्य प्रेरकत्व किन किन बातों पर निर्भर करता है। पहला, अगर आपके पास माध्यम नहीं है तो माध्यम की निरपेक्ष चुंबकशीलता, और अगर आपके पास माध्यम है तो म्यू नॉट की जगह क्या आ जाएगा? म्यू आ जाएगा। अगर माध्यम है तो म्यू नॉट की जगह म्यू आ जाएगा और अन्योन प्रेरकत्व बढ़ जाएगा। क्यों? क्योंकि माध्यम का चुंबकशीलता का मान हवा की चुंबकशीलता से ज़्यादा होगा और जो अन्योन प्रेरकत्व का आ रहा है वो माध्यम की चुंबकशीलता पर सीधे निर्भर कर रहा है, इसलिए माध्यम के लिए ज़्यादा होगा। तो दूसरा, दोनों परिनालिकाओं में फेरों की संख्या पर बिल्कुल देखिए एन वन एन टू पर बैठे हुए हैं। प्राथमिक परिनालिका की लंबाई पर, यस, ये देखिए एल, प्राथमिक परिनालिका की लंबाई जो है जिसको एल वन नाम दे दिया था, बाद में इसने एल कर दिया। और द्वितीयक परिनालिका के अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल पर, जी हाँ, जो दूसरी परिनालिका है उसका अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल। बोलो क्लियर है? हम्म। देखो ये आपके पास में परिनालिका है, इसमें इसमें मान लो इस परिनालिका में एन वन फेरे हैं या इस कैपिटल एन फेरे हैं, ओके। तो मैं बोलूँगा स्मॉल एन का मतलब होता है प्रति एकांक लंबाई पर फेरों की संख्या, okay. So small N equal to होता है कैपिटल एन अपॉन परिनालिका की लंबाई एल। हम ये कहते हैं कि अगर एल लंबाई पर एन फेरे हैं तो एकांक लंबाई पर कितने फेरे होंगे? एन अपॉन एल। तो प्रति एकांक लंबाई पर फेरों की संख्या होती है एन अपॉन एल। अब <clears throat> जो डेरिवेशन में आपने स्टार्ट किया था वो कैसे स्टार्ट किया था? बी बराबर म्यू नॉट एन आई से स्टार्ट होता है। ये तो आपको याद रखना पड़ेगा क्योंकि ये परिनालिका के परिनालिका के अंदर चुंबकीय क्षेत्र का व्यंजक होता है, ये तो याद रखना पड़ेगा आपको। बायो सेवर्ट लॉ से हमने इसको डिराइव कराया है। अब यहाँ जो एन का मान होता है वो रख दो आप, तो म्यू नॉट एन पहली कुंडली है तो पहली कुंडली में एन का मान आएगा N one upon L one, क्योंकि दो कुंडलियां हैं ना, तो स्वादानुसार N one upon L one. और पहली कुंडली में जो धारा प्रवाहित हो रही है वो है I one, क्योंकि दूसरी कुंडली में तो हालांकि कोई धारा है ही नहीं है, फिर भी प्रेरित धारा बनेगी, और वो किसके बदलाव के कारण बनेगी? पहली कुंडली में धारा के बदलाव के कारण। बोलो अब क्लियर हुआ?
चलिए तो देखिए अब अगला टॉपिक है हमारा वृत्ताकार कुंडली में हम देखेंगे अन्योन्य प्रेरकत्व कितना होता है। दो वृत्ताकार कुंडली एक दूसरे के ऊपर रख दी गई है, उसमें हमको निकालना है कि अन्योन्य प्रेरकत्व कितना होगा। तो प्रश्न ये तो हो गया हम लोग का 26 डन। ये है सवाल, दो समतल वृत्ताकार कुंडलियों के मध्य अन्योन्य प्रेरकत्व हेतु व्यंजक स्थापित कीजिए एवं उनके मध्य अन्योन्य प्रेरकत्व को परिभाषित करने वाले, प्रभावित करने वाले कारक को लिखिए। दोनों के लिए अन्योन्य प्रेरकत्व का व्यंजक पहले ज्ञात करेंगे, फिर प्रभावित करने वाले कारक देख लेंगे, जिन जिन पर निर्भर कर रही होगी वो होंगे भैया प्रभावित करने वाले कारक। तो आइए इसको सॉल्व करते हैं। तो मान लिया आपके पास एक वृत्ताकार कुंडली है P1, ठीक है ना, P, और द्वितीय कुंडली S एक दूसरे के निकट समाक्ष रखी हुई है, बहुत ही कम दूरी पर एक दूसरे से ये कुंडलियां रखी हुई है। आप तो ये समझ लीजिए कुछ इस तरीके से कि एक बाहर कुंडली है और एक बाहर वाली कुंडली के अंदर दूसरी कुंडली है। तो बाहर वाली कुंडली, क्योंकि इनके दोनों के बीच के अक्ष की दूरियां बढ़ाओगे तो ये डेरिवेशन चेंज हो जाएगा। अगर आप सोचोगे कि हम कुंडली को ऐसा रख लें तो भैया जो चुंबकीय क्षेत्र इसका बनेगा केंद्र पर, वो यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र कम हो जाएगा। तो इसलिए हम क्योंकि केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र लेते हैं तो केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र दोनों के लिए बराबर तभी होगा जब इस वाली कुंडली के अंदर ये छोटी वाली कुंडली इस तरीके से रखी हो। तो जितना चुंबकीय क्षेत्र पहली कुंडली बनाएगी उस चुंबकीय क्षेत्र का पूरा पूरा फायदा दूसरी कुंडली को मिलेगा। क्यों छत्रपाल, आ रहा समझ में? हाँ। तो आइए, मान लिया प्राथमिक कुंडली P है, द्वितीय कुंडली एक दूसरे के निकट रख समाक्ष रखी हुई है। समाक्ष मतलब जिनके अक्ष एक हों। तो देखो यहाँ पर अगर केंद्र में रख दोगे इसके तो पहले का भी अक्ष यही होगा और दूसरे का भी अक्ष यही होगा। कुछ इस तरीके से कुंडली रखी हुई है। प्राथमिक कुंडली P की त्रिज्या R1 है। जो प्राथमिक कुंडली P है उसकी त्रिज्या भाई साहब अपनी R1 है, ये जो है पहली त्रिज्या R1 है। जो दूसरी कुंडली रखी हुई है उसकी त्रिज्या R2 है। ओके, तो पहले वाले में फेरों की संख्या N1 है। उसी प्रकार दूसरी कुंडली जो छोटी वाली S है अंदर जो रखी हुई है उसकी त्रिज्या R2 है और फेरों की संख्या कितनी है, N2 है। लो अब भैया पहली कुंडली में धारा I1 प्रवाहित करो या I प्रवाहित करो, तो I प्रवाहित करोगे पहली कुंडली में धारा तो क्या होगा, केंद्र में चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाएगा। और चुंबकीय क्षेत्र क्या होता है वृत्ताकार कुंडली का, B इक्वल टू वृत्ताकार कुंडली का चुंबकीय क्षेत्र B equal to mu naught N I upon two R. N capital लेना है, फेरों की संख्या। तो पहली कुंडली है तो mu naught N one I upon two R one, ये लो जी। तो क्या बन गया, पहली कुंडली का चुंबकीय क्षेत्र बी बराबर म्यू नॉट फेरों की संख्या कितनी, एन वन। अब देखो बेटा, अब यहाँ पर इन लोग की गलती है, इन लोगों ने जो है स्मॉल ले लिया है, क्योंकि बच्चा ये सोचेगा कि ये प्रति एकांक होता है, बट ऐसा नहीं, प्रति एकांक नहीं होता है, ये कुल फेरों की संख्या है, कोई एकांक फिकांक नहीं है यहाँ पे। तो आपको अगर डर लग रही है तो आप भैया कैपिटल ले लो, मैं तो कैपिटल ही लेके करवाता हूँ, अच्छा लगता है मुझे कैपिटल लेके करवाना, क्योंकि बच्चे कंफ्यूज नहीं होते हैं, है ना। तो B equal to mu naught N one है ना, तो यहाँ पे क्या लिखूंगा, B equal to mu naught upon N one capital N one, current की value I upon two R, तो रेडियस कितनी हो गई टू आर वन। ये हो गया बेटा चुंबकीय क्षेत्र। अब ये जो चुंबकीय क्षेत्र है ये द्वितीय कुंडली से जाके बधित है, तो द्वितीय कुंडली में जो फ्लक्स बनेगा वो बनेगा कितना, एन बी ए, बट दूसरी कुंडली में कितने फेरे हैं, एन टू, क्षेत्र कौन सा हमारा वाला, क्षेत्रफल कौन सा आपका वाला, क्योंकि फ्लक्स का फॉर्मूला होता है फाई बराबर एन बी ए, है ना। तो एन टू दूसरी कुंडली के फेरे, बी दूसरी कुंड, बी है उसको चुंबकीय क्षेत्र जिस चुंबकीय क्षेत्र में रखी हुई है, तो कौन से चुंबकीय क्षेत्र में रखी हुई है, हमारे वाले में, इसका नाम बी वन मान लो या बी मान लो, कोई फर्क नहीं पड़ता। इंटू कितना, ए, ए किसका, उसी कुंडली का क्षेत्रफल ए टू ले लो। ओके चलिए, तो formula B equal to N two B A two, तो मैं लिख देता हूँ एन टू का मतलब एन टू, इसको मिटा दूं जगह बन जाएगी, यस, एन टू का मतलब एन टू, बी का मतलब ये B one, mu naught N one I upon two R one into A two, A two मतलब दूसरी कुंडली का क्षेत्रफल एच, वृत्तीय कुंडली का क्षेत्रफल क्या होगा भैया, पाई आर स्क्वायर, तो पाई और यहाँ पे क्या जाएगा are to का स्क्वायर, क्योंकि दूसरी कुंडली है। चलो तो फॉर्मूला बनाएंगे, ये क्या चल रहा है, ये चल रहा है फ्लक्स, ये क्या चल रहा है फ्लक्स, ये फ्लक्स की वैल्यू है। और आप जानते हो कि फ्लक्स बराबर कितना होता है एम आई, फ्लक्स बराबर होता है एम आई, तो इनको सबको साथ ले लो, कौन कौन है, mu one, N one, N two, ठीक है ना, और कौन आ जाएगा, म्यू वन है, एन वन है, एन टू है, आई तो बाहर जाएगा, पाई are to का स्क्वायर अपॉन कितना, टू आर वन, बस। और टू से टू चाहो तो कैंसिल कर दो, टू था क्या ऊपर, टू ऊपर था भी नहीं, मैंने ज़बरदस्ती लिख दिया तो उसको इरेज कर देता हूँ। टू नहीं था भाई तो टू कैंसिल भी नहीं होगा। Okay, upon two R one कौन था ऊपर? ऊपर था आई। यस, अब इस आई से ये आई क्या हो गया? कैंसिल। तो आपके पास अब आंसर आने वाला है, देखिए चुंबकत्व प्रेरकत्व का अन्योन्य प्रेरकत्व equal to mu naught, okay, mu naught N one N two, mu naught N one N two, mu naught N one N two, ठीक है ना। और क्या है? पाई है, pi R two square upon two R one. तो ये है वृत्ताकार कुंडली के बीच का अन्योन्य प्रेरकत्व। बोलो क्लियर है सभी को? नोट कर लो, बन जाएगा सबको? क्लियर है? बोलो यस की नो। ओके, कनेक्शन डिस्कनेक्ट हो गया, सॉरी। तो एक बार फिर से रिकैप कर देता हूं क्या किया मैंने। सबसे पहले बी निकाला, पहली कुंडली का बी आ चुका है। ओके, बी आने के बाद बी वन मान लिया इसको मैंने। ओके, और देखिए अब जो सेकंड है, सेकंड है इसका मैं फ्लक्स निकालूंगा। कौन सा फ्लक्स? द्वितीय कुंडली का। द्वितीय कुंडली का फ्लक्स कितना होगा? N into B into A. तो एन द्वितीय कुंडली में कितने फेरे हैं? N two. Okay thank you बेटा। तो देखिए पहली कुंडली में <clears throat> आपके पास में B equal to mu naught upon four pi two pi N one I upon R one, ये आ गया चुंबकीय फील्ड, विद्युत चुंबकीय फील्ड पहले का चुंबकीय क्षेत्र। देन इसके बाद फ्लक्स बराबर N B A N two into B into A two, ठीक है ना। तो एन टू की जगह एन टू, बी की जगह जो चुंबकीय क्षेत्र हमने निकाला है mu naught N one I upon two R one, और यहाँ पे एरिया कितना है पाई आर स्क्वायर, तो आर की जगह are to आ जाएगा क्योंकि दूसरी कुंडली का क्षेत्रफल होगा पाई आर स्क्वायर। इसको पुट कर दिया। देखो ये सब क्या है? फ्लक्स है, और फ्लक्स का मान अपन ने क्या पढ़ा है? फाई बराबर होता है M I, phi equal to M I हुआ करता है। तो यहाँ पे फाई की जगह पे एम आई रख दो तो आई से आई कैंसिल हो जाएगा, अंदर क्या बच जाएगा? म्यू वन म्यू जीरो बच गया, एन वन बच गया, एन टू बच गया। बट एक चीज़ यहाँ पे करी मैंने गलती, कैपिटल लेके चला था और स्मॉल कर दिया, तो इसको आप लोग सही कर लो, कैपिटल ही चलेगा सब कुछ, क्योंकि भाई मैं तो कैपिटल लेके चल रहा हूँ ना, तो मुझे यहाँ पे कैपिटल लेना चाहिए। तो यहाँ पे एन वन, यहाँ पे एन टू और यहाँ पे पाई आर टू का स्क्वायर और नीचे क्या बैठा है? Two are one. Yes, तो आई से आई कैंसिल होने के बाद ये जो बच गया ये क्या बचा है? एम बचा है, और एम कहलाता है स्वप्रेरकत्व। अब सवाल उठता है कि स्वप्रेरकत्व दो समाक्ष कुंडलियों की कुंडलियों के लिए किन चीज़ों पर निर्भर करता है? तो नंबर वन, उनमें दोनों में फेरों की संख्या पर और दूसरी कुंडली के क्षेत्रफल पर। ये देख लो, पाई are to square क्या है? दूसरी कुंडली के क्षेत्रफल, दूसरी मतलब द्वितीय कुंडली के क्षेत्रफल। तो आइए देखते हैं अन्योन प्रेरक की निर्भरता। तो अन्योन प्रेरक किस चीज में निर्भर करता है? प्राथमिक कुंडली में फेरों की संख्या एन वन बढ़ाने पर बढ़ेगा, एन टू बढ़ाने पर बढ़ेगा। त्रिज्या का, प्राथमिक कुंडली की अगर त्रिज्या बढ़ाओगे तो अन्योन प्रेरकत्व का मान क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा। क्यों? क्योंकि m जो है इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू are one है, तो इसलिए इसका मान कम हो जाएगा। दूसरा, द्वितीय कुंडली का क्षेत्रफल बढ़ाओगे तो बढ़ेगा क्योंकि ऊपर है, और माध्यम अधिक चुंबकशीलता का माध्यम रखोगे तो प्रेरकत्व बढ़ जाएगा। बोलो, डेरिवेशन एकदम क्लियर है कि नहीं है? चलो नोट कर लो, एक मिनट लेकर के जल्दी से डिक्टेट कर लो कि कैसे कैसे करना है, बस फिर आगे बढ़ते हैं। तो मैं भी यहाँ पे सुधार कर देता हूँ क्योंकि मैं भी कैपिटल एन लेके चला था, तो मुझे भी यहाँ पर कैपिटल एन ही लेना चाहिए। तो capital N one capital N two, क्योंकि स्मॉल एन का मतलब होता है प्रति एकांक में फेरों की संख्या। अदरवाइज अगर आप स्मॉल एन ले रहे हो तो पहले ऊपर मेंशन कर दो, जैसे इन लोगों ने लिख दिया है कि यहाँ पर जो है फेरों की संख्या एन वन है, तो अब ये सही हो गए हैं, मतलब उनका करना अब गलत नहीं है क्योंकि उन्होंने फेरों की संख्या एन वन करा है। बट यदि कुछ ना लिखते तो फिर गड़बड़ होता, इसलिए लिख देना बेहतर है। चलिए अगला जो डेरिवेशन है ये लास्ट ईयर आया था एग्जाम में, एग्जाम के लास्ट ईयर का पेपर है, ये पेपर का क्वेश्चन है। सो इंपॉर्टेंट मैं कहूँगा, कब आ चुका है ये? 2022 के एग्जाम में ये मैंने देखा था लास्ट ईयर। क्या क्वेश्चन कह रहा है? दो परिनालिकाओं के स्वप्रेरकत्व तथा अन्योन्य प्रेरकत्व के मध्य में संबंध स्थापित करना है। तो स्वप्रेरकत्व क्या होता है? दो परिनालिकाएं हैं, अब दो परिनालिकाएं आप एक साथ इस्तेमाल कर रहे हैं तो कुछ ऐसा समझिए कि दो परिनालिकाएं आप एक साथ इस्तेमाल कर रहे हैं तो ये इसका खुद का स्वप्रेरकत्व कितना है? एल वन, ओके। इसी के ऊपर आप दूसरी परिनालिका इस्तेमाल कर रहे हैं, जैसे अभी तक आपने इस्तेमाल करते आए हैं, इसका खुद का स्वप्रेरकत्व कितना है दूसरी परिनालिका का? एल टू, और इन दोनों के बीच में एल वन और एल टू के बीच में जो अन्योन्य प्रेरकत्व बनता है वो अन्योन्य प्रेरकत्व कितना है? मान लो एम। तो आपको एम, एल वन और एल टू में संबंध स्थापित करना है कि एल वन और एल टू से एम किस प्रकार प्रभावित होगा।
अगर स्वप्रेरकत्व और अन्योन्य प्रेरकत्व में रिश्तेदारी क्या है, तो इसका बेटा आंसर आता है, न्यूमेरिकल भी आए तो याद रखो m बराबर N one L one L two L two. Okay, m बराबर L one into L two या m square equal to L one into L two. तो अब ये बहुत ही सिंपल हो चुका है और लॉजिकली आपको दिख भी रहा होगा कि m का स्क्वायर करोगे तो L one L two L two आएगा। क्यों? M क्या आया था याद करो, m आया था म्यू नॉट, ठीक है ना, ऊपर क्या आया था a, यहां आया था एन वन एन टू, ठीक है ना, अपॉन क्या, कौन सी प्रणालिका थी, एल वन का होल स्क्वायर कर दिया। और यदि एल कल मैंने निकलवाया था आपको, एल कितना निकला था, म्यू नॉट एल है ना, ए एन वन का स्क्वायर, ठीक है ना। और अगर आप इसको उसमें लिखते थे फेरों की संख्या में तो क्या आएगा, एन वन अपॉन एल। तो मैंने फेरों की संख्या के फॉर्म में यदि लिखूंगा तो mu naught A N one का स्क्वायर अपॉन एल ये आएगा इंटू म्यू नॉट ए, तो दो कुंडली है तो पहले का ए वन और दूसरे का ए टू, एन टू का स्क्वायर अपॉन कितना, एल। तो भैया ये डेरिवेशन कुछ इस तरीके से आपके पास में आएगा और दोनों का क्षेत्रफल अगर समान कर लोगे तो A one into A two A हो जाएगा, तो ए का स्क्वायर हो जाएगा। अब थोड़ा सा इसको देखते हैं बुक में तो आपको आराम से समझ में आएगा हम क्या कहना चाह रहे हैं आपसे। देखिए अब यहां पर इन्होंने एल वन निकाला और एल टू निकाला। भाई एल वन हम निकाल चुके हैं, वही करना है जैसे हम एल वन निकाले थे। आपको एल वन के फॉर्मूले से मतलब है, दो कुंडलियां हैं, लिख लेना कि दो कुंडलियां हैं अपने पास में, पहले में फेरों की संख्या एल वन एन वन है, प्रणालिका की लंबाई दोनों की एल है, समान लंबाई है और दोनों का क्षेत्रफल ए है। देख लो भैया, दोनों के प्रणालिका की लंबाई एल है और क्षेत्रफल कितना है, ए है। तो पहली कुंडली का जो निकलेगा एल वन, आपको याद हो जाना चाहिए अब तक फॉर्मूला। एल वन मैंने क्या बताया था, mu naught N one square A upon L, ये निकल चुका है एल वन। एल टू कितना निकलेगा, mu naught N two square A upon L, ये अपने पास आ गया कितना, एल टू। अब अन्योन्य प्रेरकत्व के लिए अभी अभी हम लोगों ने ऊपर निकाला है क्या, एम। तो एम कितना निकलता है, ये एम निकलता है mu naught N one N two into A upon L. तो दोनों चीजें, तीनों चीजें आपने निकाल ली। एल वन कितना निकाला आपने, निकाला म्यू नॉट एन वन का स्क्वायर into A upon परिनालिका की लंबाई L. L two mu naught N two square परिनालिका का क्षेत्रफल दूसरे का, दोनों का क्षेत्रफल सेम है, ए अपॉन परिनालिका की लंबाई एल। और आपने एम निकाला है, एम क्या निकाला है, एम आपने निकाला है mu naught N one N two A upon L. अब ध्यान से देखिए, अगर मैं इसका वर्ग कर दूं, अगर मैं इसका वर्ग कर देता हूं एम का, तो एम का वर्ग जो होगा वो इसके और इसके गुणन के बराबर आएगा कि नहीं आएगा? बच्चों बताओ ध्यान से देख करके, क्या एम का वर्ग जो है इन दोनों के गुणन के बराबर होगा? ये नंबर एक ले लो, ये नंबर दो ले लो, ये नंबर तीन ले लो। तो एक दो तीन को ऑब्जर्व करो आराम से और ध्यान से देखो कि समीकरण एक दो तीन से क्या एम का स्क्वायर जो होगा वो एल वन गुणे एल टू दिख रहा कि नहीं दिख रहा है? दिख रहा है ना? अरे म्यू जीरो का स्क्वायर करोगे तो म्यू जीरो स्क्वायर हो जाएगा और इधर मल्टीप्लाई कर दोगे तो म्यू जीरो का स्क्वायर हो जाएगा, म्यू जीरो गुणे म्यू जीरो। इधर एन वन एन टू का स्क्वायर करोगे तो N one square N two square, वहां गुणा कर दोगे तो आ जाएगा। आ जाएगा नहीं आएगा? हम्म तो एम स्क्वायर बराबर एल वन गुणे एल टू, इसलिए यहां पर आपका आ जाएगा L one N one L one into L two बराबर एम का स्क्वायर। अतः समीकरण से एक दो तीन से एम बराबर L one into L two. मेरे तरीके से कर लो आप, जैसा मैंने समझाया है, ज़्यादा आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। बट जब आएगा डेरिवेशन तो पूरा लिख करके सबसे पहले आपको एल वन निकालना पड़ेगा, फिर एल टू निकालना पड़ेगा, फिर एम निकालना पड़ेगा, जो तीनों चीज़ें मैंने सिखाई है, है ना। बट छोटे छोटे में थोड़ा थोड़ा सा कर देना कि जिसके बारे में सबके बारे में जानकारी आपको लिख जाए, ठीक है। तो ये कहलाता है <clears throat> ये कहलाता है स्वप्रेरकत्व और अन्योन प्रेरकत्व के बीच में संबंध। एक लाइन इस प्रश्न में लिखी हुई है कि इनके मध्य में अगर आदर्श युग्मन हो, आदर्श युग्मन का मतलब ये होता है कि जैसे हम बताते हैं आपको डेरिवेशन में, अभी हमने बताया भी था कि एक कॉइल के अंदर हमने दूसरी कॉइल, एक कॉइल के ऊपर हमने दूसरी कॉइल लपेट दी। इसका फायदा क्या मिला? हमने ये मान के चला है कि जो पहली कॉइल का चुंबकीय फ्लक्स था, बी था, चुंबकीय क्षेत्र बी, वो पूरे तरीके से इसके अंदर चला गया।
ऐसा होता नहीं है कि पूरा का पूरा चुंबकीय क्षेत्र चला जाए, परंतु इस परिस्थिति को बोलते हैं बच्चों आदर्श युग्मन। तो आप भी इस चीज को कहीं पर मेंशन कर सकते हो, आदर्श युग्मन की स्थिति। बाकी जो युग्मन आदर्श नहीं होते हैं वो बहुत सारे होते हैं, बट वो आपके सिलेबस में नहीं है तो उनकी चिंता आपको नहीं करना है। तो जल्दी से ये डेरिवेशन कॉपी में तीन चार पॉइंट बना करके नोट कर लीजिए, एक मिनट है आपके पास। तो क्वेश्चन अपना, भंवर धाराएं क्या हुआ करती हैं। जब आप, आपने देखा कि इस चैप्टर में प्रेरित विद्युत धारा उत्पन्न हुई, इस चैप्टर में क्या उत्पन्न हुई? प्रेरित विद्युत धारा। और कैसे उत्पन्न हुई प्रेरित विद्युत धारा? फ्लक्स के बदलने से। फ्लक्स के बदलने से प्रेरित विद्युत वाहक बल बना और प्रेरित विद्युत वाहक बल के बाद बन गई प्रेरित विद्युत धारा। डिस्कस करते हैं इसको। देखिए, E is equal to D phi by D T. अब ट्रांसफार्मर की बात देखिए, ट्रांसफार्मर में ये है इनपुट सर्किट और ये है आउटपुट सर्किट, प्राथमिक कॉइल, द्वितीयक कॉइल, कुछ इस तरीके से यहाँ पे रहती है। और जब यहाँ पर आप बदलता हुआ ऑल्टरनेटिंग प्रत्यावर्ती स्रोत लगाते हैं तो क्या होता है, फ्लक्स जाता है यहाँ से, इधर से जाएगा और लौट करके आएगा। आपको पता है कि प्रत्यावर्ती धारा स्रोत कुछ इस प्रकार का हुआ करता है, यस। तो प्रत्यावर्ती धारा में जो करंट होती है वो बढ़ती रहती है और घटती रहती है, इसलिए और आपने पढ़ा है कि फ्लक्स प्रोपोर्शनल टू आई, तो जब भैया करंट बदलेगा तो फ्लक्स भी बदलेगा। तो अगर करंट यहाँ पे जब बदल रही है साफ साफ, करंट जो है जीरो से हीरो और हीरो से जीरो हो रही है, तो यहाँ पर आपके पास जो है फ्लक्स भी घटेगा और बढ़ेगा। तो ये देखिए करंट के साथ साथ फ्लक्स भी डांस करता रहता है, बिल्कुल उसी रूप से। क्यों, क्यों ना हो, क्योंकि फाई प्रोपोर्शनल टू आई है। फ्लक्स बदलेगा तो फ्लक्स के बदलने से द्वितीयक कुंडली में ये फ्लक्स बदल रहा है। अब फ्लक्स के बदलने से द्वितीयक कुंडली में आपने यहां पर द्वितीयक कुंडली लगा दी और फ्लक्स का बदलाव इस कुंडली से होने लग गया और फ्लक्स का बदलाव इस कुंडली से होने लग गया, तो E is equal to N D phi by D T के फॉर्मूले से विद्युत वाहक बल इस कुंडली के सिरों के मध्य आ गया। विद्युत वाहक बल यानी एक तरीके का वोल्टेज, कहीं प्लस या कहीं माइनस। और अगर आपने सर्किट कंप्लीट कर दिया या सेल वेल बल्ब वगैरह लगा दिया, तो यहाँ पर क्या उत्पन्न हो गई? प्रेरित धारा। यहाँ पे प्रेरित धारा उत्पन्न हो गई। भाई मसला क्या था? फ्लक्स तो बदल ही रहा था। बदलते हुए फ्लक्स को आपने कुंडली के माध्यम से एक बंद रास्ता दे दिया। बदलते हुए फ्लक्स को कुंडली के माध्यम से क्या दे दिया? एक बंद रास्ता दे दिया। अब भंवर धाराएँ कहती हैं कि भैया हमें बंद रास्ता ही तो चाहिए है। हमें क्या चाहिए है? हमें बंद रास्ता ही तो चाहिए है, तो हम इतना लंबा ट्रेवल करके क्यों जाएँ? जो ट्रेवल आपको दिख रहा है, ये देखिए भाई डायग्राम में देखिए, जूम कर दिया मैंने डायग्राम, ये देखिए। तो फ्लक्स का कहना है कि हम इतना लंबा ट्रेवल करके यहाँ पे ही क्यों जाएँ। मसला किस चीज़ का है? कंसेप्ट क्या है कि फ्लक्स को कॉइल चाहिए थी करंट बहाने के लिए, क्योंकि कॉइल जो थी वो बंद थी। ये इधर से मैंने कॉइल को बंद कर दिया तो इसमें करंट उत्पन्न हो गई थी। तो इन्होंने बोला ये देखो हमारे पास इतना बड़ा पाथ है, ये आयरन की इतनी चौड़ी पट्टी है, क्यों ना हम इसी जगह पे अपने आप को रोटेट कर लें। यहाँ पे, यहाँ पे हम इसी जगह पे अपने आप को रोटेट कर लें। कुछ कहती हैं कि हाँ हम यहीं पर आपस में रोटेट हो जाएँ। तो ये जो फ्लक्स हुआ करती है इसी जगह पर अपने आप को घुमा करके फ्लक्स जो है क्लोज पाथ बना लेती है। क्या बना लेती है? क्लोज पाथ। मतलब जो मटेरियल आपने रखा है बदलते हुए चुंबकीय क्षेत्र के अंदर, ये देखिए मान लीजिए कि आपने ये कोई शीट रख दी है बदलते हुए चुंबकीय क्षेत्र के अंदर, तो यहाँ पर बदलता हुआ फ्लक्स जो है अपने आप को क्लोज पाथ में अरेंज कर लेगा। चुंबकीय क्षेत्र जो है बदलाव होगा वो क्लोज पाथ में हो जाएगा। तो क्लोज पाथ में जब हो जाएगा तो विद्युत वाहक बल कहाँ डेवलप हो जाएगा? इसी के सिरों के मध्य डेवलप हो जाएगा। कहीं पर प्लस बन जाएगा और कहीं पर माइनस बन जाएगा। तो धारा यहीं की यहीं सर्कुलेट हो जाएगी। तो ये धारा जो होती है जो माध्यम के पदार्थ के अंदर, मेरी इस लाइन को नोट करना, माध्यम के पदार्थ के अंदर, और वैसे सारा का सारा मामला धारा का है, फ्लक्स का है, तो कैसा पदार्थ होगा? मेटल ही होंगे ज़्यादा से ज़्यादा।
मेटल यानी धात्विक पदार्थ। तो पदार्थ के अंदर ये जो धारा जो होती है ये सर्कुलेट हो जाती है, इस धारा को बोलते हैं भंवर धारा। इसको बोलते हैं भंवर धारा। भंवर क्यों बोलते हैं भैया? कोई एक फ्लक्स दो फ्लक्स तो है नहीं, बहुत फ्लक्स है, बहुत सारा चुंबकीय क्षेत्र है। तो इतने फ्लक्स जब एक को देखेंगे दूसरा बोलेगा हम भी हम भी हम भी हम भी, पूरे मेटल में ये फ्लक्स सर्कुलेट हो जाते हैं धार भंवरों के रूप में, इसलिए इसको बोलते हैं भंवर धारा। और जब ये फ्लक्स सेट हो जाएंगे, कहीं पर प्लस और कहीं पर माइनस लौट करके आएंगे तो क्या बन जाएगा? विद्युत वाहक बल बन जाएगा। और विद्युत वाहक बल बनते ही जैसे इनको क्लोज रास्ता मिल गया, अब भैया धातु से ज़्यादा क्लोज रास्ता क्या होगा, तो यहाँ पे धारा उत्पन्न हो जाएगी। और आप जानते हैं कि धारा का कौन सा प्रभाव होता है? धारा का ऊष्मीय प्रभाव होता है, क्योंकि H proportional to I square. तो ये जो मेटल की पट्टिका है धीरे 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 क्या होने लगेगी? गर्म होने लगेगी, है ना, इसलिए नुकसान होने लगेगा। तो भंवर धाराओं का कौन सा प्रभाव होता है? भंवर धाराओं का ऊष्मीय प्रभाव होता है। ठीक है, तो क्या है इंपॉर्टेंट चीजें, क्या है इंपॉर्टेंट चीजें हैं कि फ्लक्स का बदलना मतलब कैसा क्षेत्र लगेगा? परिवर्ती चुंबकीय क्षेत्र। इसमें क्या-क्या चाहिए आपको? परिवर्तीय चुंबकीय क्षेत्र में अगर किसी धात्विक कंडक्टर को या चुंबकीय पदार्थ को रखा जाता है तो भंवर धाराएं उत्पन्न होती हैं। अब आइए इसको थोड़ा सा बुक से सेंसियरली पढ़ लेता हूं। जब किसी भी आकृति या आकार के चालक, देखो भैया क्योंकि धारा है तो चालक इंपॉर्टेंट लाइन है, मैंने चुंबकीय पदार्थ बोला है उसकी जगह चालक कर लीजिए, क्योंकि चालक में ही धारा उत्पन्न होंगी। जब किसी आकृति या आकार के चालक को किसी चुंबकीय क्षेत्र में चलाया जाता है, अब चला रहे हो, चलाओ तो अलग बात है, या दूसरा परिवर्तनशील चुंबकीय क्षेत्र में रख दो, चलाओगे तो भी चुंबकीय क्षेत्र बदलेगा, और नहीं चला रहे हो तो खुद ऐसे फील्ड का जुगाड़ कर लो, ऐसे क्षेत्र का जुगाड़ कर लो जो स्वयं में बदल रहा उसको बोलते हैं परिवर्तनशील चुंबकीय क्षेत्र। तो उस चालक से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है, अतः उस चालक में प्रेरित धाराएं उत्पन्न होती हैं। जिस प्रकार जल में भंवर के समान चक्करदार होती हैं, इन धाराओं को भंवर धाराएं बोलते हैं। भाई देखो ये लाइन इंपॉर्टेंट है, उस चालक से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है। उस चालक से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है। तो यही कारण है कि ट्रांसफार्मर में जो कोर होता है, ये मटेरियल, इसको बोलते हैं कोर। तो इस कोर के अंदर धारा के छोटे-छोटे बंडल ना बन जाए, इसलिए हम लोग कोर को क्या कर देते हैं, पतले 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 पार्ट में बांट देते हैं। आपको मैंने तोड़ के भी दिखाया था क्लास में, याद है परहुआ जी?
हम्म, अपन ने ट्रांसफार्मर तोड़ा था ना, तो छोटी छोटी स्लाइस निकली थी कि नहीं निकली थी? हाँ, इस व्यवस्था को बोलते हैं क्रोड को पटलित करना। क्रोड को क्या करना? पटलित, है ना। तो भंवर धाराओं को कम करने के लिए क्रोड को पटलित किया जाता है और पटलित क्रोडों का इस्तेमाल किया जाता है क्योंकि भंवर धाराओं को जगह ना मिले। अब ये भंवर धाराओं का प्रदर्शन है, देखिए यहाँ पे। तो ये अपने पास में चुंबकीय क्षेत्र बनेगा, प्लस और माइनस क्या लगा है, इलेक्ट्रोमैग्नेट है, और बीच में आपने एक क्या लगा दी है, बीच में आपने एक मेटल की पट्टिका लगा दी है, ठीक है। अब मेटल की पट्टिका आपने लगा दी है। अब जैसे ही इसको आप हिलाओगे तो इससे जाने वाला चुंबकीय क्षेत्र क्या होगा, बदलेगा। जैसे ही आप इस मेटल पट्टिका को हिलाओगे तो उस जाने वाले चुंबकीय क्षेत्र, पहले एक काम करो, पहले चुंबक को बंद कर दो, पहले यहाँ से स्विच खोल दो। तो पहले स्विच खोल दोगे तो कोई धारा नहीं। पहली कंडीशन क्या है, नो धारा। पहली कंडीशन क्या है, नो धारा, आई बराबर जीरो, आई बराबर जीरो तो चुंबकीय क्षेत्र बराबर जीरो, और जब चुंबकीय क्षेत्र बराबर जीरो हो जाएगा तो बिंदास वाइब्रेशन होंगे, एक यहाँ से यहाँ टुक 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 ये घूमती रहेगी। अब दूसरी कंडीशन, आई को ऑन कर दो, करंट जैसे ही आपने स्विच को ऑन किया, स्विच को ऑन किया तो आई जिंदाबाद, आई नॉट जीरो, तो चुंबकीय क्षेत्र भी नॉट जीरो। और जब इसको आप हिलाओगे तो चुंबकीय क्षेत्र में बदलाव होगा, चुंबकीय क्षेत्र में बदलाव होगा मतलब फ्लक्स में बदलाव होगा, और फ्लक्स में बदलाव होगा मतलब विद्युत वाहक बल बनेगा, विद्युत वाहक बल बनेगा और क्लोज पाथ है मतलब धारा बनेगी, तो ये पट्टिका गर्म होने लगेगी। और विद्युत वाहक बल क्या कहता है कि हम परिवर्तन का विरोध करते हैं। परिवर्तन क्या है? परिवर्तन है इसका आगे पीछे होना। तो विद्युत वाहक बल या धारा इसका आगे पीछे होने का विरोध करेगी, जिसके कारण शुरू में तो ये बढ़िया टुक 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 डोलेगा और धीरे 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 ये अवमंदित होके रुक जाएगा। अवमंदित मतलब पहले आप अगर एक्सपेरिमेंट करते थे तो अगर पहले ये सत्रह सेकंड में अठारह सेकंड में रुक रहा था, अब ये केवल छः सेकंड में रुक जाएगा। किसका कमाल है? भंवर धाराओं का, क्योंकि भंवर धाराएँ उसकी गति को रोकने का काम करती हैं। चलिए ठीक है, तो <clears throat> भंवर धाराओं का प्रदर्शन पढ़ो छत्रपाल चित्रानुसार।
चित्रानुसार तांबे की एक आयताकार प्लेट लेते हैं जो ओ में जाने वाले क्षैतिज अक्ष पर विद्युत चुंबक एनएस के ध्रुव घंटों के मध्य।
स्वतंत्रतापूर्वक गति करती है। जब विद्युत चुम्बक में कोई विद्युत धारा प्रवाहित नहीं की जाती तो तांबे की प्लेट स्वतंत्रतापूर्वक गति करती है। हवा के घर्षण के कारण इसका आयाम धीरे-धीरे कम होने लगता है और अंत में कुछ समय के पश्चात यह रुक जाती है। किंतु जब तांबे की प्लेट गति कर रही हो उस समय विद्युत चुम्बक में विद्युत धारा प्रवाहित की जाए तो तांबे की प्लेट तुरंत ही रुक जाती है। इसका कारण यह है कि जब प्लेट गति करती है तो उसमें चुंबकीय परिवर्तन होता है। अतः उसमें भंवर धाराएँ
बहुत सुंदर, समझ में आया सभी को? हम्म, तो ये रहा बच्चों भंवर धाराओं का कंसेप्ट, है ना। तो भंवर धाराओं से हानियाँ क्या हैं भैया? भंवर धाराओं ने कौन सा प्रभाव उत्पन्न किया है? ऊष्मीय प्रभाव। तो हानि भी है, फायदे भी हैं। इंडक्शन, इंडक्शन के जो इंस्ट्रूमेंट आते हैं, इंडक्शन चूल्हा वगैरह आते हैं, वो किस सिद्धांत पे काम करते हैं? भंवर धाराओं पे ही काम करते हैं। तो उनके लिए आपको क्या लेना पड़ता है? उनके लिए आपको फेरोमैग्नेटिक मटेरियल लेना पड़ता है, लोहे की कढ़ाई लेनी पड़ती है, तब वो काम करता है। ठीक है, इंडक्शन चूल्हे में आप प्लास्टिक नहीं लगा सकते हो। आप प्लास्टिक लेके गर्म करोगे तो इंडक्शन चूल्हे में कोई काम, कढ़ाई नहीं होगी गर्म। क्यों छत्रपाल? इंडक्शन चूल्हा चालू करके अपना हाथ ऊपर रख देते हो, क्या आपका हाथ गर्म होता है? नहीं होता। हमारे ऊपर इंडक्शन चूल्हे का असर नहीं होता है। फेरोमैग्नेटिक मटेरियल में ही भंवर धाराएँ उत्पन्न होती बहुत जोरदार तरीके से। तो इसके लिए इसका उपयोग किसमें होता है? प्रेरण भट्टी, इंडक्शन फर्नेंस में इसका इस्तेमाल होता है। और किसमें होता है? विद्युत ब्रेक बनाने में किया जाता है। और किसमें? प्रेरण मोटर बनाने में किया जाता है। तो ये याद कर लीजिए, ये भंवर धाराओं के उपयोग हैं। ये आते हैं एक दो नंबर के एग्जाम में, भंवर धाराओं के उपयोग क्या है। डन। चलिए अगला टॉपिक है ऊर्जा। किसकी ऊर्जा? इंडक्टर को जब आप चार्ज करते हो तो उसके अंदर ऊर्जा आती है। उस ऊर्जा को हम निकालने वाले हैं कि वो ऊर्जा कितनी हुआ करती है। बिल्कुल उसी तरीके से जब आप कैपेसिटर को चार्ज करते थे तो कैपेसिटर को चार्ज करने पर ऊर्जा आती थी हाफ सी वी स्क्वायर, ठीक है ना। तो ऐसे ही इंडक्टर को चार्ज करेंगे तो इंडक्टर को चार्ज करने पर या उसको चुंबकित करने पर ऊर्जा आती है। आइए देखिए, थोड़ा सा कंसेप्ट बता दूँ आगे पीछे का, तो आपको ज़्यादा बेहतर समझ में आएगा।
हम्म। ये आपके पास में एक कैपेसिटर है और जब आप इस कैपेसिटर को V volt की बैटरी से लगाते थे, जब मार्केट से लेके आते थे तो इसका वोल्टेज कितना होता था? ज़ीरो। और जैसे ही आप कैपेसिटर के ऊपर V volt की बैटरी लगाते थे तो इसके ऊपर आ जाता था धनावेश और इसके ऊपर आ जाता था ऋणावेश। और हम कहते थे कि हमारा कैपेसिटर चार्ज हो चुका है और कैपेसिटर V volt से अगर चार्ज हो जाए, क्योंकि जितना आपने यहाँ लगाया है, अगर आपने यहाँ लगाया है दो वोल्ट तो इसके प्लेटों के मध्य भी कितना वोल्ट आएगा? दो वोल्ट ही आएगा। तो कैपेसिटर की जो ऊर्जा हुआ करती थी वो होती थी one upon two C V square. तो यहाँ पर हमने उस चैप्टर में कैपेसिटर को चार्ज किया। अब यहाँ पर हम किसको चार्ज कर रहे हैं? वहाँ पर क्या हुआ? वहाँ पर कैपेसिटर की प्लेटों के मध्य में विद्युत क्षेत्र उत्पन्न हो गया था। जी हाँ, और इस विद्युत क्षेत्र को लाने में, उत्पन्न करने में कुछ तो ऊर्जा देनी पड़ेगी। तो वो ऊर्जा जो हमने कैपेसिटर को दी थी वो थी हाफ सी वी स्क्वायर. कुछ लोग इसको one upon two Q V भी बोलते हैं, कुछ इसको one upon two Q square upon C भी बोलते हैं। तीनों ऊर्जा के ही रूप हैं। अब देखिए, बिल्कुल ऐसे ही इंडक्टर है। तो इंडक्टर यानी कॉइल जब आप मार्केट से लेकर के आए तो कॉइल के अंदर किसी प्रकार का चुंबकीय क्षेत्र नहीं था, जीरो। बट जैसे यहाँ पर कोई चुंबकीय विद्युत क्षेत्र नहीं था, विद्युत क्षेत्र कितना था? जीरो। मगर आपने इसको चार्ज किया और इसके अंदर विद्युत क्षेत्र हो गया ई। ऐसे ही कॉइल को आपने यहाँ पर लगाया बैटरी से, और बैटरी से चार्ज करने के बाद एक जगह पे बन गया नॉर्थ और एक जगह पे बन गया साउथ, मतलब अंदर ये क्या हो गया, इसके चुंबकीय क्षेत्र आ चुका है। तो यहाँ पर भी चुंबकीय क्षेत्र पहले जीरो था और बाद में चुंबकीय क्षेत्र आ गया। तो कॉइल को आपने क्या कर लिया, कॉइल को आपने चुंबकित कर लिया। और इस चुंबकित करने के लिए आपको कुछ काम करना पड़ेगा। कितना काम करना पड़ेगा देखिए, शुरुआत में जब आप इसमें करंट दौड़ाएँगे तो करंट का मान होगा शून्य, और फिर इसमें जो अधिकतम धारा जाएगी उसका मान होगा आई जीरो, आई नॉट. तो वो करंट आई शून्य से लेके आई जीरो तक बढ़ चुकी है। अब हमको निकालना है कि इस कुंडली ने कितनी ऊर्जा संचित की है। डेरिवेशन पे आते हैं, अच्छे से समझ में आएगा डेरिवेशन पे। आइए, ये डेरिवेशन आपके सामने दिख रहा है। क्या कह रहा है, ब्राइटनेस बढ़ा लीजिए अपने मोबाइल्स की, अगर ना दिख रहा हो अच्छे से तो।
सिद्ध कीजिए कि स्वप्रेरकत्व एल में अगर धारा आई जीरो स्थापित करने के लिए, ये देखो कितनी अच्छी लाइन कही है, धारा आई जीरो स्थापित करने के लिए आपके पास क्या है, आपके पास एक प्रेरक कुंडली है और प्रेरक कुंडली में आपने बैटरी लगाई है। शुरुआत में कोई बैटरी नहीं लगी थी तो शुरुआत में करंट का मान कितना था, जीरो, और फिर बैटरी से करंट धीरे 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 बढ़ती गई और बढ़ करके अधिकतम जो धारा निकली है वो कितनी हो गई है, आई से आई जीरो। तो जब धारा जाएगी तो चुंबकीय क्षेत्र भी जाएगा। क्यों? क्योंकि आपको पता है बी प्रोपोर्शनल टू आई, अगर धारा अधिक होगी तो चुंबकीय क्षेत्र भी अधिक होगा। तो अधिकतम धारा के लिए अधिकतम चुंबकीय क्षेत्र भी बनेगा। तो कह रहा है कि अगर आप धारा अधिकतम भेज रहे हैं तो यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र अधिकतम स्टैब्लिश हो चुका होगा। तो उस चुंबकीय क्षेत्र को स्थापित करने के लिए आवश्यक चुंबकीय ऊर्जा क्या होगी? उस समय जो आवश्यक चुंबकीय ऊर्जा होती बच्चों लिख लो यू बी, बी मतलब चुंबकीय क्षेत्र, यू मतलब स्थितिज ऊर्जा। चुंबकीय स्थितिज ऊर्जा जो होती है बच्चों होती है half L I naught, I naught मतलब अधिकतम धारा का square, half I L naught का स्क्वायर। ठीक, बोलो इतना तक क्लियर है कहानी पूरी है?
Yes.
अब आइए करते हैं वही जो मैंने बातें पढ़ाई हैं वो इसमें लिख दी गई है। जिस कुंडली में बैटरी से धारा प्रवाहित होती है तो धारा का स्थायी मान आई जीरो प्राप्त करने के लिए कुछ समय लगता है। भाई देखो, जो भी बैटरी तुम ऑन करोगे, बैटरी तुम में जो भी लगाओगे, ये कुंडली है, कुंडली में मान लो तुमने बैटरी लगाई, यहाँ पे बैटरी लगा दी अपने पास, तो कुंडली का गुण क्या होता है कि ये परिवर्तन का विरोध करती है। परिवर्तन का क्या करती है? विरोध करती है। तो शुरुआत में तो एक करंट जाएगी तो करंट का विरोध करेगी, परंतु बैटरी जबरदस्त है, प्रबल है, तो बैटरी धीरे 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 फाइनली जा करके अपनी धारा एक अधिकतम सेट कर लेगी जिसका नाम है आई जीरो। तो शुरुआती धारा कितनी है? आई बराबर जीरो, और अंत में धारा कितनी हो गई? आई बराबर आई जीरो। तो इसी लाइन को लिखा गया है कि स्थायी धारा आई जीरो मान प्राप्त करने में कुछ समय लगता है, अतः कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है, ये तो आप जानते हो, जो कुंडली में धारा की वृद्धि का विरोध करता है। बैटरी द्वारा धारा के मान को आई से स्थायी मान आई जीरो तक बढ़ाने के लिए प्रेरित विद्युत वाहक बल के विरुद्ध कार्य करना पड़ता है। यह कार्य कुंडली में स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित हो जाता है। अब भैया निकालते हैं कार्य कितना होगा। मान लो किसी क्षण पर विद्युत वाहक बल कुंडली के ऊपर का कितना है, ई है।
किसी क्षण पर विद्युत वाहक बल कुंडली के ऊपर का कितना है? ई। ये ई लिखा है विद्युत वाहक बल। तो आप जानते हो कि ई बराबर विद्युत वाहक बल, सब लोग जानते हो V बराबर W by Q, D V बराबर D W by D Q. तो E बराबर डी वी की जगह कौन खेल रहा है? विद्युत वाहक बल बराबर डी डब्ल्यू अपॉन कितना? D Q. Okay, so D W equal to कितना हो गया? ई इंटू डी क्यू। और कार्य कैसा करना पड़ रहा है? विरोध में करना पड़ रहा है, इसलिए माइनस ई तो आप जानते ही हो लेंज के नियम से आता ही है। तो minus E equal to D W by D Q, ये आ गया, sorry D W by D Q. So D W is equal to minus E D Q. ये सब आपको कॉपी में लिखना पड़ेगा तब आपको समझ में आएगा। यहाँ पर ई क्या है? ई है उस क्षण पर, उस समय पर प्रेरित विद्युत वाहक बल। अब हमें कार्य करना पड़ेगा, अब हमें कार्य निकालना है बेटा। तो D W is equal to minus E D Q पलट करके लिख दो बेटा, ई की वैल्यू ले आओ। अपन जानते हैं प्रेरण में ई बराबर कितना होता है? Minus L D I by D T into D Q. तो भैया प्रेरण में ई का मान होता है minus L D I by D T, minus से माइनस कैंसिल, ये डी डब्ल्यू चल रहा है, डी डब्ल्यू चलने दो, इक्वल टू देखो बेटा D Q by D T, आवेश में परिवर्तन की दर को क्या बोलते हैं? धारा। तो एल आवेश में परिवर्तन की दर बन गई धारा आई, और यहाँ पर कितना डी आई। तो ये कौन सा काम निकाला है? ये छोटा सा काम निकाला है। तो बड़ा सा काम डी डब्ल्यू का इंटीग्रेशन जीरो से कहाँ तक? डब्ल्यू तक पूरा काम बराबर इंटीग्रेशन के अंदर L I D I, L constant है बाहर ले लो, बदलाव किस में हो रहा है? धारा में हो रहा है, कहाँ से कहाँ तक? जीरो से लेके आई जीरो तक, तो ये बदलाव हो गया। चलिए तो डी डब्ल्यू का इंटीग्रेशन कितना हो जाएगा? डब्ल्यू हो जाएगा, एल बाहर है, आई का इंटीग्रेशन कितना होता है? I square by two, limit लगा दो कितनी, जीरो से लेके I zero, L by two बाहर हो गया, और आई में लिमिट लगेगी कितनी हो जाएगा? आई जीरो का स्क्वायर, डेरिवेशन हो गया half L I zero square. ये है, यह किया गया कार्य कुंडली में स्थितिज ऊर्जा, भैया कौन सी स्थितिज ऊर्जा? चुंबकीय स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित हो जाता है। यह जो कार्य है यह कुंडली में चुंबकीय स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित हो जाता है। सो W इक्वल टू या U equal to half L I naught का स्क्वायर। बोलो क्लियर हो गया एकदम?
चलिए तो इसको कंप्लीट कर लीजिए, इसको प्रॉपरली तरीके से लिख लीजिए। ये डेरिवेशन भूलता है बच्चों को and this is also important. दिखाई दे रहा है एकदम प्रॉपर ना? व्हाइट कलर की इंक एकदम विजिबल है कि नहीं है? चलो तो इसको नोट कर लो, स्क्रीनशॉट लेकर के इसको थोड़ा सा एक बार नोट कर लो। ये मैंने रोक रखा है, इसको आप लोग नोट कर लीजिए। हालांकि साइड में लिखा हुआ है बट फिर भी मैं कहूँगा कि मेरा वाला पोर्शन आप नोट कर लो, ईजी है। डन। तो इसके साथ ये चैप्टर आपका फिनिश होता है। अब छोटी-छोटी बातें हैं, छोटे-छोटे क्वेश्चन हैं जो आप लोग खुद करेंगे और अपना तरीका, अपना महान तरीका, खिड़कियां बनाने वाला तरीका जिसमें पूरा पूरा चैप्टर एकदम कवर हो जाता है, वो आप मेरे को कंप्लीट करके कल, है ना, या आज शाम तक मेरे को कंप्लीट करके भेजिए। ये चैप्टर आपका कंप्लीट हुआ। इसके बाद अगला चैप्टर रहेगा अपना प्रत्यावर्ती धारा, जो कि बहुत बड़ा चैप्टर है, उसको हम लोग करेंगे। चलिए, थैंक यू सो मच बच्चों, बाय बाय। हाँ बेटा बोलिए, जो, जो फिर से बोलो बेटा, जोर से क्या बोल रहे हो?
सर क्यों बोध परीक्षा बोध का दीर्घ उत्तरी का चौथा क्वेश्चन ये ये यही चैप्टर।
अच्छा अच्छा, दीर्घ उत्तरी का चौथा क्वेश्चन, ठीक है। एक, एक काम करो, उसका स्क्रीनशॉट भेज दो तो उसको अपन करवा देते हैं। भेजो स्क्रीनशॉट। ओके दोस्तों, तो देखिए एक और क्वेश्चन रह गया है, जैसे कि, कि अभी बताया श्री ने बताया क्वेश्चन, ये वाला, इसको बोलते हैं हम लोग गतिक विद्युत वाहक बल। हाँ अच्छा क्वेश्चन है ये, 2019 में पूछा भी गया, दिख रहा है ये। तो गतिक विद्युत वाहक बल का डेरिवेशन हम लोग अब करने जा रहे हैं कि गतिक विद्युत वाहक बल किस प्रकार से होता है। अब ये गतिक विद्युत वाहक बल क्यों होता है, देखो आप जानते हो कि फ्लक्स के लिए क्या जरूरी है, नहीं फ्लक्स के लिए नहीं, विद्युत वाहक बल बनने के लिए क्या जरूरी है, फ्लक्स में परिवर्तन। विद्युत वाहक बल के लिए जरूरी है फ्लक्स में परिवर्तन। और आप जानते हैं इसको मैं लिख सकता हूं d by D T of phi, और फाई जो होता है, फाई इज इक्वल टू होता है N B A cos theta. बहुत बढ़िया कंसेप्ट है ये। तो d by D T phi की जगह रख दो कितना, N B A cos theta. मतलब इतने का अगर बदलाव होगा तो फ्लक्स में परिवर्तन होगा, और फ्लक्स में परिवर्तन होगा तो क्या बनेगा, विद्युत वाहक बल। अब इतने का बदलाव बार बार देखिए, देखो भाई एन तो फेरों की संख्या है, फेरों को तो कोई बार बार बदलता नहीं है, एक बार फिक्स हो जाते हैं, तो एन बाहर कर लो। अब डी बाई डी टी क्या अंदर बन गया, B A cos theta. Yes. तो विद्युत वाहक बल को जन्म करने के तरीके, विद्युत वाहक बल पैदा करने के तरीके, number one D by D T समय के साथ किसका बदलाव, बी का बदलाव।
तो अगर आप समय के साथ बी को बदलोगे तो विद्युत वाहक बल पैदा हो जाएगा। दूसरा ई ए का बदलाव, अगर आप कुंडली का क्षेत्रफल समय के साथ बदलेंगे तो विद्युत वाहक बल भी जन्म हो जाएगा। दूसरा, तीसरा है कॉस थीटा बदलेगा, और कॉस थीटा कब बदलेगा? जब थीटा बदलेगा, मतलब कुंडली को अगर आप घुमाओगे तो थीटा के बदलने से भी थीटा का बदलाव, अगर इन तीन चीज़ों को करोगे, तीन में से एक भी करोगे एक टाइम पे, तो विद्युत वाहक बल जन्म लेगा। या तो बी को बदलो, या ए को बदलो, या थीटा को बदलो। थीटा का बदलने का मतलब है घूर्णन, कुंडली को घुमाओगे तो विद्युत वाहक बल जन्म लेगा। अभी हम क्या पढ़ने वाले हैं? अब हम पढ़ने वाले हैं ए का बदलाव। जो आपने हमसे क्वेश्चन पूछा है उसमें हम क्या पढ़ने वाले हैं? उसमें हम पढ़ने वाले हैं ए का बदलाव, मतलब क्षेत्रफल का बदलाव। समझो इस कंसेप्ट को, पहले कंसेप्ट समझाऊंगा फिर क्वेश्चन कराऊंगा। कंसेप्ट ये है कि आपके पास एक यू शेप की एक आयताकार फ्रेम रखा हुआ है, यू शेप का आयताकार फ्रेम रखा हुआ है जो एक चुंबकीय क्षेत्र के अंदर रखा हुआ है। ये देखो भाई साहब, चुंबकीय क्षेत्र हरे कलर का रखा हुआ है, ऐसा अंदर की ओर तीर जा रहे हैं, चुंबकीय क्षेत्र अंदर है, ऊपर से नीचे की तरफ चुंबकीय क्षेत्र के भाले घुस रहे हैं, आपके स्क्रीन को फोड़ते हुए चुंबकीय क्षेत्र अंदर की ओर है। पर बच्चों याद रखना, यहां पर ये चुंबकीय क्षेत्र फिक्स है, लूप जो अंदर रखा हुआ है वो भी फिक्स है, और लूप खुला हुआ है, क्योंकि देखो यहां भी खुला है, यहां भी खुला हुआ है, तो इसे कुंडली नहीं कहोगे। और कुंडली अगर खुली हुई है <clears throat> तो धारा तो आएगी नहीं, क्योंकि कुंडली खुली रहेगी तो धारा कहां से फ्लो होगी? बिल्कुल नहीं, धारा फ्लो नहीं होगी। तो इस कुंडली को बंद करने के लिए आपने इसके ऊपर एक स्लाइडर लगाया। स्लाइडर मतलब घिसटने वाली पट्टिका। अब ये घिसटने वाली पट्टिका है जिसको आप आगे पीछे खिसका सकते हो। यहाँ पे कुछ रोलर बॉल टाइप लगा करके आप इसको, जैसे चैनल का गेट नहीं खिसकाते हैं अपन, वैसे इसको आगे पीछे आगे पीछे अपन कर सकते हैं। अब देखो, अगर हम इसको खिसका करके यहाँ पर ले आते हैं तो उस स्थिति में कुंडली का क्षेत्रफल बताओ श्री, कुंडली का क्षेत्रफल छोटा हो गया कि बड़ा हो गया? छोटा हो गया। और अगर इसको स्लाइडर को घिसटा करके पीछे ले आते हैं तो कुंडली का क्षेत्रफल बड़ा हो गया कि छोटा हो गया?
हाँ, तो हम क्या कर रहे हैं इस सवाल में? इस सवाल में हम ए का बदलाव कर रहे हैं। ओके, किसका बदलाव कर रहे हैं? ए का बदलाव। अब देखो <clears throat> हल करते हैं इसको पूरा थ्योरी के साथ में। एक समान चुंबकीय क्षेत्र में गतिमान किसी चालक छड़ के सिरों पर प्रेरित विद्युत वाहक बल के लिए व्यंजक बताइए। ये हो गया सवाल। मान लो एल लंबाई का एक चालक पी क्यू है। बेटा ये लंबाई कितनी है? एल। तो ये वाला सिरा भी कितना होगा? एल का होगा। ये वाला जो सिरा है ये भी कितने का होगा? एल का होगा। इसका नाम दे दिया है पी ऊपर वाले हिस्से का, और इसका नाम दे दिया है बेटा कितना? क्यू, पी क्यू। और ये वाले पॉइंट का नाम दे दिया है क्या? आर, और ये वाला पॉइंट दे दिया एस। तो पूरा का पूरा लूप बन गया एक तरीके से। क्या बन गया? पी क्यू आर एस। और ये लूप जो है चुंबकीय क्षेत्र के अंदर रखा हुआ है। ठीक, अब देखो तुम, ये तुम्हारा लंबाई तो लंबाई ही रहेगी, मगर इस चीज को तुम इसको घसीटते हुए इस लिम्ब को अंदर की लेके आ रहे हो, यहाँ लेके आ रहे हो। तो जब आप इसको बढ़ाओगे घटाओगे तो यहाँ पर मान लो ये जो दूरी है, इस दूरी को आपने मान लिया x, तो x में बदलाव होगा। किसमें बदलाव होगा? X में। ठीक है, बोलो यस की नो? हाँ, अरे भाई L तो फिक्स है ना। जब इसको आगे पीछे करोगे किसी वेग से, v वेग से मान लो इसको आगे पीछे कर रहे हो, तो ये जो इसकी भाई लंबाई तो फिक्स है, चौड़ाई बदलेगी कि नहीं बदलेगी बोलो? ठीक है ना। जैसे ये आयताकार लूप है तो ये L है और ये लिम्ब लगी हुई है तो x तो बदलेगा। मान लो लिम्ब यहाँ तक आ गया तो x छोटा हो गया, लिम्ब अगर ये वाली दूर तक चली गई तो x बड़ा हो गया। चलो <clears throat> आगे पढ़ते हैं। मान लो एल लंबाई का लूप पी क्यू है जो कागज के तल पर लंबवत की ओर नीचे कार्य करते हुए चुंबकीय क्षेत्र बी के लंबवत वी वेग से बाईं ओर गतिमान है। अब ये जो लूप है इसको हम वी वेग से बाईं ओर, मतलब left to right, right to left, sorry right to left, मतलब इस तरफ हम इसको वी वेग से खसीट के ले जा रहे हैं। मान लो यह चालक यू आकार के अन्य चालक की भुजाओं को स्पर्श करता हुआ स्वतंत्र रूप से गति करता है और घर्षण के कारण किसी भी प्रकार की ऊर्जा का क्षय नहीं हो रहा। मान मतलब ये मान लो कि घर्षण नहीं लग रहा है। इस प्रकार किसी समय टी पर ये क्या बनाएगा? बंद loop P Q R S बनाएगा। बिल्कुल बनाएगा। ये पॉइंट पी है, ये पॉइंट क्यू है, ये पॉइंट आर है, ये पॉइंट एस है। और पी क्यू आर एस क्या है? चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत, जैसे मैंने आपको डायग्राम में दिखाया था। ये देखिए, ये पी है, ये क्यू है, है ना, ये P है, ये Q है, ये R है और ये S है, और ये क्या है, चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत। ये क्या बन गया, बंद लूप बन गया, कुंडली बन गई। अब कुंडली के क्षेत्रफल में क्या हो रहा है, परिवर्तन हो रहा है। यस, तो इस लूप के तल में लंबवत है, बहुत अच्छी बात है। अब पी क्यू और आर एस क्या है, लंबाई है एल, और क्यू आर एस की क्या है, चौड़ाई है। तो चुंबकीय फ्लक्स कितना होगा बच्चों, फाई इक्वल टू होता है कितना, B into A. Phi equal to कितना होता है, बी इंटू ए। तो किसी समय मान लो इस मोमेंट पर, इस पल, इस पल जब हमने शुरुआत करी तो phi equal to B into A. तो भैया इस पल की मैं बात कर रहा हूं, खास किस पल की, ये ब्लैक कलर से दिखा रहा हूं, देखो इस पल की, यस, इस पल की बात कर रहा हूं। चलिए कलर ही चेंज नहीं हो रहा। ये देखिए मैं इस पल की बात कर रहा हूं, इस मोमेंट पर, इस मोमेंट पर जो है यहां पर मान लो कितनी लंबाई है एक्स, ओके, यहां पर जो है चौड़ाई बोल दो, लंबाई बोल दो, जो आपको अच्छा लगे। तो लंबाई अगर इसको एक्स को बोल रहे हो तो चौड़ाई किसको बोलोगे, एल को, यस। बट मैंने चौड़ाई इसलिए बोला क्योंकि एल फॉर लंबाई अच्छा लगता है, तो एक्स को मैंने चौड़ाई बोल दिया, बाकी आपकी मर्जी। तो यहां पर मान लीजिए इस मोमेंट पर, इस मोमेंट पर बी इंटू ए फ्लक्स जो होगा बाधित कितना होगा, बी इंटू ए। तो बी और एरिया कितना होगा, लंबाई गुणे चौड़ाई, एल इंटू एक्स। तो फ्लक्स का मान कितना आ गया, बी एल एक्स। अब, अब हम जानते हैं कि ई बराबर कितना होता है, minus of d phi by d t. तो ई बराबर minus d by D T और फ्लक्स का मान कितना है, B into L into X, तो बी एल एक्स। भाई बी कांस्टेंट है, एल कांस्टेंट है, बदलाव किस में हो रहा, एक्स में, क्योंकि घसीट कौन रहा है, एक्स। एक्स इधर आ जाएगा तो घट जाएगा और एक्स इधर आ जाएगा तो बढ़ जाएगा, ठीक है ना। एक्स में बदलाव आपके हो रहा है, तो d x by d t, x कहाँ है, ये है, तो d x by d t लंबाई में परिवर्तन की दर को क्या बोलते हैं, वेग बोलते हैं, ओके। तो बी एल एक्स, तो इसको खोलेंगे तो बी एल बाहर है और क्या आएगा, d x by d t, minus sign बाहर कर लो, और आप लोग जानते हो d x by d t मतलब कि लंबाई में परिवर्तन की दर, है ना। लंबाई में परिवर्तन की दर को क्या बोलते हैं, वी। तो आंसर कितना आएगा, बी माइनस का माइनस बाहर, L into d x by d t यानी कि वेग। अब ध्यान से देखो, जब ये इधर जा रहा है जब ये इधर जा रहा है, इस तरफ जाएगा तो x में कमी हो रही है, क्योंकि x तो बड़ा था ना, इस तरफ बड़ा था। और जब ये इधर पहुंच जाएगा, चलते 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 ये इधर पहुंच गया चलते चलते, तो x छोटा ना हो गया, x आपका कम हो गया, मतलब x में कमी आ गई। तो x में कमी आ गई तो dx by D T कैसा होगा, पॉजिटिव की negative? dx by D T जो होगा वो <clears throat> आपके पास dx by D T negative हो जाएगा। तो देखिए ये जो minus sign dx by D T के निगेटिव टेंशन लेने की बात नहीं करेंगे यहाँ पे, अपन अपन को बस इतना निकालना है। तो बी एल वी ये हमारे पास आ चुका है, E is equal to negative of B L V. एक मिनट बेटा, यहाँ पे एक साइन रख दीजिए, E E M F is equal to negative B L V. Yes, ये नोट कर लीजिए, ये आपका डेरिवेशन है। निगेटिव साइन क्या बता रहा है? नेगेटिव साइन ये बता रहा है कि जो प्रेरित विद्युत वाहक बल है वो x की कमी का विरोध करेगा। X की कमी मतलब dx by D T, इस चीज का क्या करेगा, विरोध करेगा। जो प्रेरित विद्युत वाहक बल E है वो विरोध करेगा। तो इसलिए इसका फाइनल जो डेरिवेशन होता है वो क्या होता है, E equal to minus B L V. यहाँ पे थोड़ा मिस्टेक हो गई है, इसको सही कर लीजिए, E equal to minus B L V. आप लास्ट में ये लाइन जरूर लिख सकते हैं कि जहां D V X by D T बराबर माइनस we, नहीं माइनस we नहीं, ओनली प्लस we. ऋणात्मक चिन्ह इस बात का घोतक है कि v की दिशा में x के घटने की दिशा है, v की दिशा x के घटने की दिशा है। या इससे अच्छा लिखेंगे, ऋणात्मक चिन्ह इस बात का घोतक है कि प्रेरित विद्युत वाहक बल बल क्या करता है, dx by D T का विरोध करता है। अब भाई इसके तर्क अलग-अलग रहते हैं, तो कुछ किताब में कुछ दिया है, कुछ किताब में कुछ दिया है, ले दे के बात वो एक ही हो जाती है। भैया ये कह रहा है कि v की दिशा जो है x के घटने की दिशा में है, तो ये भी गलत बात नहीं है। भाई मैं जो बात बात बता रहा था आपको कि जो v होगा वो minus D X by D T होगा, तो ये भी गलत नहीं है, क्योंकि जिस तरफ x घट रहा है उसी तरफ तो v जा रहा है, तो ये भी बात गलत नहीं है। तो दोनों में से कोई भी बात लिख करके आएंगे तो दोनों बात सही है, इस पर ज़्यादा विवाद उत्पन्न करने की आवश्यकता नहीं है। बस आपका डेरिवेशन मेनली क्या था, आपका डेरिवेशन ये था मेनली आपने पहले फ्लक्स निकाला, तो फ्लक्स आपका कितना आ गया, यदि मैं देखूं जल्दी से यहाँ से, तो फ्लक्स का मान कितना आ गया आपका बी इंटू एरिया, तो फाई इज इक्वल टू कितना होता है, B into area equal to length into breadth, तो लंबाई तो इसकी लंबाई एल ही है, चौड़ाई इसकी कितनी मान लो एक्स है। अब आप जानते हो विद्युत वाहक बल ई इक्वल टू होता है minus of D phi by D T, तो minus of D by D T और फाई की जगह कितना रख दिया B into L into X, minus बाहर बी बाहर एल बाहर, और केवल क्या बच गया D X by D T. और ये एलेवेंथ क्लास में आप पढ़ते आ रहे हो लंबाई में परिवर्तन की दर को क्या बोलते हैं? वेग बोलते हैं, वेग बोलते हैं। तो equal to minus B L V. बोलो क्लियर है?
Yes sir.
हम्म, तो ये कहलाता है बच्चों, इसको बोलते हैं गतिक विद्युत वाहक बल, क्योंकि इसमें कुंडली गति करती है, कुंडली का एक हिस्सा गति करता है, इसलिए इसको बोलते हैं गतिक विद्युत वाहक बल। ऐसे कई प्रकार के विद्युत वाहक बल बनाए जा सकते हैं। गति, वृत्ताकार कुंडली को गति कराओ, साइकिल के चक्के को गति कराओ, अलग-अलग विद्युत वाहक बल बनाए जा सकते हैं। तो उसके लिए आप लोग अन्य बुक से भी प्रैक्टिस करते रहिएगा। हालांकि MP बोर्ड में इतना डिटेल में नहीं पूछेगा कि साइकिल के चक्के वगैरह वाले जो दिए गए हैं आपको आपकी बुक्स में, उनकी तैयारी करके जाइए। चलिए तो क्लास को ऑफ करते हैं, इतना ही कंप्लीट है, ठीक है, okay, bye bye, thank you.